आप सब का स्वागत है आज हम बनाएंगे मीठे मूमस वैसे तो आपने स्पाइसी मूमस चिकन मूमस वेज मूमस बहुत से खाये होंगे लेकिन आज मैं मीठे मूमस बनाने वाली हूँ तो आईए देखते हैं किस तरीके से बनाया जाता है यह मैंने 2800 गिरा मूमकी डाल लेकर दोकर इसको आदे घंटे के लिए भीगा कर रख दी थी हमारी डाल अच्छे से अभी भीग चुकी है पैन में हम मूमकी डाल को डाल देंगे और इसमें दालेंगे आधा गिलास पानी अभी हम इसके पर ढकन ढक कर इसे बारीक आंच पे पांच मिनिट के लिए पकाएंगे देखें पांच मिनिट हो चुके हैं अभी हम इसे चेक करेंगे पांच मिनिट पकने के बाद इसमें उबाला चुका है चम्मच से हम इसे थोड़ा सा हिला कर थोड़ा सा फास्ट आंच करेंगे और बिना ढकन के हम इसे पकाएंगे अभी हम चम्मच से इसे बीच में हिला लेंगे ताकि इसमें नीचे डाग न लग जाएंगे हमें ध्यान देना है डाग भी न लगे और पानी भी अच्छे से हमारा सुख जाए और दाल भी अच्छे से पक जाएंगे देखें डाल में पानी अच्छे से सुख चुका है डाल भी हमारे गल चुकी है यह देखें डाल भी गल चुकी है हमें ऐसे ही चाहिए अभी हम गैस को बन कर देंगे अभी हम इसे ठंडा होने देंगे दाल देखिए एकदम बिल्कुल ठंडी हो चुकी है अब दाल को हमें अच्छे से मैश करना है देखिए दाल हमारी अच्छे से मैश हो चुकी है बिल्कुल भी दाल में पानी वगेरा गीला कुछ भी नहीं है हमें ऐसे ही चाहिए अभी हम शक्कर डालेंगे देखे मैंने मिक्सर की जैर में देर सो गिरम शक्कर ली हूँ अभी हम इसे पीस लेंगे शक्कर को मैंने पीस दी हूँ अभी हम डाल में शक्कर को डाल देंगे और इसमें डालेंगे एक चमच इलाइची पाउडर और हातों से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे देखे शक्कर मिलाने के बाद ये इस तरीके से पतला हो गया है अभी हम इसे पकाएंगे देखे गैस पे मैंने रख दी हूँ दाल को फास टांचे और हमें इसे चम्मस से हिलाते रहना है ताके नीचे डागना लग जाए देखे शक्कर का पानी अच्छे से सुख चुका है अभी हम गैस को बन कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे देखे मैंने पाओ किलो मैदे का आटा ली हूँ इसमें हम पानी दाल कर आटा गुन लेंगे देखे आटा गुन कर हो चुका है अभी हम इसके छोटे छोटे पेड़े बनाएंगे बिल्कुल छोटे छोटे बनाना है इस साइस के हमें पेड़े बनाना है देखे सारे पेड़े बनकर तयार हो चुके हैं अभी हम पानी गरम होने के लिए रख देंगे देखे मोमुस जिसमें पकाते हैं वो हंडी मैंने रख दियूँ गैस पे पाने दाल कर अभी मैं उसके जाली रख दूँगी जाली रखने के बाद इसमें मैं थोड़ा सा तेल डालूँगी और इसे चारों तरफ लगाऊँगी देखे सूब का अठा लगाकर अब हम इसे बेल लेंगे रोटी बेल कर देखे हो चुकी है अभी हम इसके अपर एक चमच मूंदाल मसाला रख देंगे अभी हम इसे एक तरफ से ऐसे ऐसे फोल्ड करते जाएंगे देखे आदा फोल्ड हो चुका है अभी इस आदे को हम दोनों को इस तरीके से चिपका देंगे देखे यह अच्छी से चिपक चुके है अभी हम इसको जाली पर रख देंगे इसी तरह हम सारे मोमस को बना कर रख देंगे देखे सारे मोमस को हमने बना कर रख दिये जाली में अभी हम इसको ढखन ढख कर 6-7 मिनिट के लिए पकाएंगे देखे 5-6 मिनिट हो चुके है अभी हम इसे चेक करेंगे मोमस देखे अच्छे से पक चुके है अभी हम गैस को बन कर देंगे माशालला देखे मीठे मोमस बनकर तैयार हो चुके है वीडियो पसंद आए तो शेयर कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में जरूर बता रहा मीठे मोमस कैसे बले अल्ला हाफिज